पोहा से स्नाक्स बनाने के लिए मैंने लिया है यहाँ पे पोहा, यह ब्रेक्फास्स बनाने के लिए जो पोहा होता है नहीं बस वही पोहा है, यह हमें चाहिए 1.5 कप, यहाँ पे मैंने एक मिक्सिंग बोल लिया है, उसके उपर एक छले रगती है और उसमें डाल लिया है 1. पौहा अब हमें पौहा अच्छ से घिखो के लेना है यहां पर पाने बेदा दाल्रिया है कि पौहा के ऊपर युपर तक भीने बरगता ऑट यह से साफ़े के लक्षामी। इसे पारी में से निकाल के लेना लिखता nous पानी कि दो सकत Laurewife in Direant 10 minutes टक एशी ही रेस्ट के यह चूड़ना है और यहां पे 10 minutes हो गये है और अच्छा सवब्ट हो यह और हलका सेеци oncology आप जढ़ा के लिए उसे तरह के मैश करके लेंगे लगा उसी तरह से भी डो बन जाता है तो यह दिखिए पोहा को मैंने अच्छे से मैश करके लिया है और यह एक दम दो होता है वैसा ही बन गया है तो अब आपको जा खरना है एक बारी गटा हुआ प्याज दो हरिमेश बारी कटी हुई यह स्वात के अलुसाल नमक डाल देंगे आधी छोड़ी चमश चिली फ्लेक्स अगर आपको ज़्यादा स्पाइस से पसंद है तो थोड़ी से ज़्यादा भी डाल सकते हैं आधी छोटी चमश चात नसाला और यह आधी छोटी चमश धना पावडर लिए इसे के साथ बारे कटा हुआ एक मूठी बरके डाल दिया है मेने और दो बड़े चमश फ्रेसन और मैंने तीन चोटे आलू पहले से उबाल के रख दिये थे आलू के चिल्के भी निकाली है और अब यह जो आलू है को इसी को इस तरह से मिश्य चैनल डाल दिए को उसके नियुसाइब तरुशल दे खिलिए पिट इस Mysh hai मोच अचंहें मोचित को प्रदरा यह मिख्म द्याद नहीं तो अब आप इस डो में से जो भी शेप का आपको स्नैक्स पसंद दिने उस शेप का बना सकते हैं, या तो गोल-गोल पकोड़ी की तरह भी बना सकते हैं, कटलेट की तरह भी बना सकते हैं, या भी स्क्वेर शेप में भी बना सकते हैं, तो बस इसी तरह से मैं सारे स्नैक्स ब करना है तो जितना भी आपने प्रा में त्व अपने खिरकी कर दे पर या है, तो टूट जाता है शोड देंगे या हृँ हिल्का सा बलब प्राम जाता हैивает तो आप जहारे से या फिर इस तरह से काटा चमचू होता है उससे भी फिलिप कर सबते हैं और एक बार इसको परड़ दिया ना उत तो उसके बार भी इसका अच्छा सा गोल्डन कलर आये तक ऐसे ही छोड़ देंगे तो यह दिखिए हैवारा स्नैकस यह अच्छे से फ्राई हो गया है इसको इनन्टा से फ्राई हो गया है ईसको मैंने ने च्बंद अपर जया थे छोड़ दिया था तो ज़लीются पर कर दो हमिए अिसको निकाल के लेते हैं इसको निकालने उस देंगे और स्जेम पोहा से बना तो आप इस रेसिपी को एक बार घर पर जरू ट्राइक करके दिखिएगा और रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज लाइक, सब्सक्राइब और शेर्ट, थाइंक यू सो मच पोचिंग माइ वीडियो